कि नमस्कार आज का वीडियो हम बनाने वाले हैं मिलावट के उपर जो कैटल फीर या जो चारा या ग्रीन फॉडर ड्राइ फॉडर जो कुछ भी आप बोलिए इसका मिलावट के उपर बात करेंगे एडल्टरेशन के उपर चीक है यह बहुत इंपॉर्टन पॉइंट है देखे जब हम हमारे आखों के सामने हमारी खेत में उगाते तो हमें 100% मालूम है कि जो हम उगा रहे वो हमारे गाए बक्रिये को खिलाते तो उसमें कोई टेंचन नहीं है पर जब आप बहार से कुछ पर्चेस करके लेके आते तो हमें थोड़ा उसके पर डाउट आता है कभी हरा चारा है या सुका चारा है उसके बारे में सोचेंगे तो ठीक है कभी कभी हम एड़िस कर लेते कभी कभी हमें उसमें भी मिलावाट डिखती है ये कुछ अलग है कभी कभी वो सड़ावा भी रहता है पर हम आप्शन नहीं रहता तो पर्चेस करते हैं I mean good heavy density वाला जो हम डिपेंड है क्योंकि उसके सहारे चल रहा है क्योंकि जो हरा चारा या सुका जारा जो आज की तारीक में उगाया जाता है उसमें इतना nutrition नहीं होता है तो nutrition के बारे में अगर कोई बात करेंगे तो उसको adjust करने के लिए cattle feed का सहारा लिया जाता है जो bags में उसको pellets के form में भी देता है न वो तो उसके उपर में बात में बात करेंगे पर एक basic में आपको जानकरी देना चाहता हूँ कि जब हम बाहर से purchase करते है cattle feed तो कभी-कभी हमें यह पता है नहीं चलता कि इसमें क्या-क्या ingredients है क्या-क्या मिलावट है क्योंकि यह किसी doubt नहीं ले रहा हूं है पर ब बताना चाता हूँ वापिस में बताना यह बोलना बहुत जरूरी है मैं कोई बोल रहा नियों कि सब fraud है या इसा कुछ बिलकुल नहीं कुछ लोग है और कुछ लोग blindly accept करते हैं यह नहीं होना चाहिए इसलिए यह question mark खड़ा हो जाता है तो यह differentiate करने के लिए मुझे आपको यह point बताना जरूरी है हमने कुछ ऐसे भी जगा देखे हैं जो cattle feed जो है वो कभी-कभी सड़ावा seed बारिश में भिगावा मक्का है स्वयबीन है उसमें कुछ भी मिलावट करके उसको pellets में convert करके आपके सामने आ जाता है उसमें कुछ ऐसे chemicals भी mix किया जाता है कभी-कभी य calculation है ना कि 100 kg में आपका एक किलो यूरिया होना चाहिए कोई को लोग दो दो तिन तिन किलो चार-चार किलो यूरिया डालते आपको तो बिलकुल पता नहीं चलेगा उसमें क्या-क्या-क्यालग टाइप के chemicals लगाया उसमें डाला है जो हमफूल हो सकते कभी-कभी कुछ ऐसे वो कभी-कभी products आपके सामने बनता नहीं है तो आप उसके उपर विश्वास कैसे रखेंगे अगर कोई genuine company है इनका कैसा हमें पकड़ सकते कि एक standard रहेगा तो इसमें कोई issue नहीं रहता है पर कुछ ऐसे भी non-branded companies है जो इतना नाम नहीं है पर कुछ price के उपर competitive price के उपर जो concept है हाइड्रोफोनिक इसमें एक बात ऐसी है कि जो कुछ भी है आपके सामने बनता है अगर आप इसमें barley use करो या मक्य यूज करो आप आपके जैसा आप आपके खेत में उगाते हो जिसमें आपको 100% कोई doubt नहीं है अगर आप उसमें कुछ fertilizer डाल रहे हो तो आपको किया है जब वो non-branded रहता है तो अब branded non-branded यह अलग बात हो गई पर कुछ तो doubt आ सकता है आपको और ऐसे बहुत से जगा जब एक चीज आप ध्यान में रखना जब cost कम करने का कोई काम करता है ना तो वहां पर definitely जब कोई चीज चीप होती है ना तो उसमें definitely कोई ऐसी हरकत की जाती है ना कि वो डाउट आने जैसा रहता है मार्केट में रेट तोडने के लिए कुछ लोग ऐसी मिलावट करते हैं एकदम substandard seeds रहते हैं जो कहां से तीन रुपया चार रुपया या फिर कोई लोग जो राशन का गेहू रहता है या कोई भी अनाज रहता है चावल भ imagine नहीं करेंगे मैं अब भी ज्यादा तो नहीं बता सकता पर आप एक समझ सकते हो कि जब आपके आखों के सामने जब feed नहीं बनता है तो आपको तो question mark खड़ा हो सकता है ये जो चीज है जो खुद के जमीन पे चारा उगाने का जो एक आनंद रहता है ना वो आनंद आप इ सामने बनेगा अगर आप इसमें कोई अच्छा quality का और दुसरा seed यूज़ करना है तो आपको यूज़ कर सकते हैं कोई लोग sunflower seeds भी यूज़ करते हैं fat content के लिए तो ये आपका option है आपको जो डालना है आप इसमें डालो sprout करो और खिला ये आपके जानवरों को ठीक है कोई म बताना में जरूरी समझता हो कि जब आप hydrophonic fodder पे switch होते हैं तो आपके हाथ में control आता है और जब आप भार से कुछ purchase करते हैं तो कभी कभी ये doubt खड़ा हो सकता है कि इसमें कुछ मिलावट है क्या क्योंकि back पे तो लिखा जाता है इसमें इतना protein है fat है ये ये हैं आपको य ये इससे कौनसे गंदे जगा से इसको उठा के लेकर आए है या उसको mix करने के बाद तो कुछ उसको flavor दिया जाता है तो आसानी से यहां पर adulteration हो सकता है तो ये point आपको समझना बहुत जरूरी है ये इसके अंदर आपका adulteration बिलकुल नहीं रहेगा thanks for watching this video